आप सभी का स्वागत है हमारे channel engineer's coach में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बुर्ज खलीफा के बारे में। आज हम बात करेंगे कि जो बुर्ज खलीफा है उसके foundation में कौन सा foundation use हुआ है। Foundation तो बहुत टाइप्स के होते हैं, लेकिन कौन सा foundation बुर्ज खलीफा में यूज़ हुआ है और क्या क्या प्रॉब्लम्स आई उस foundation को बनाने में, क्योंकि जो बुर्ज खलीफा है दुनिया के सबसे सबसे ऊंची इमारत है। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि और भी ऐसी वीडियो सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड आपको मिलती रहे। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप जानते हो बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत है जिसकी हाइट है 828 मीटर्स। तो अभी तक इतनी ऊंची इमारत अभी तक बनी नहीं थी, ये सबसे ऊंची इमारत है। तो क्या हुआ कि जब एक तो इसका लोड बहुत ज़्यादा होगा, तो ऐसे में लोड ज़्यादा है प्लस हाइट ज़्यादा है, तो ऐसे में क्या हुआ, जो क्रेन्स जो लगते हैं कंस्ट्रक्शन साइट पे, जो एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पे कंस्ट्रक्शन मटेरियल पहुंचाया जाता है, जो क्रेन्स लगते हैं उनकी हाइट को बढ़ानी पड़ी। दूसरा चीज़ ये कि जो आपका कंक्रीट होता है वो इसके लिए स्पेशल कंक्रीट बनाई गई कि इसके स्ट्रक्चर को मजबूत बनाया जा सके। जैसे कि आपको पता है वहाँ जो टेम्परेचर होता है वो 45 से 50 डिग्री सेल्सियस के बीच में पहुंच जाता है। तो ऐसे में कंक्रीट का सेटिंग टाइम और काफ़ी चीज़ें उसमें मैटर करती थी, तो उसमें स्पेशल कंक्रीट को बनाया गया। तो अब बात करते हैं इसके foundation की। तो जैसे कि हमने बताया जैसे कि इसकी हाइट इतनी बहुत ही ज़्यादा है और प्लस इस पर लोड बहुत ही ज़्यादा आना है। तो ऐसे में क्या था, जो इंजीनियर्स थे उनके सामने टास्क ये था कि उस सॉइल में जिसकी बियरिंग कैपेसिटी इतनी कम है, जैसे कि आपको पता है कि वो पूरा डेजर्ट है, तो क्या हुआ वहाँ पे जब सॉइल का सर्वे हुआ, सॉइल सर्वे में उन्हें मिला कि जो 3 से 4 मीटर की डेप्थ है उसमें पूरा सैंड है जो कि डेजर्ट है, ठीक है। फिर उसके नीचे जाने के बाद उन्हें मिला सैंड स्टोन और एंड लाइम स्टोन। वहाँ के सॉइल की जो बियरिंग कैपेसिटी थी वो बहुत ही कम थी, ठीक है। ऐसे में बहुत एक बड़ा टास्क था कि इतनी ऊंची इमारत को बनाना है और उसके foundation को ऐसी जगह पे देना है, ठीक है, जो जहाँ की सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी बहुत ही कम है। तो ऐसे में क्या किया गया, वहाँ पे पाइल्स यूज़ की गई, pile foundation. तो जैसे कि हम बता दें, ये जो pile foundation होती है ये पहले भी यूज़ होती थी जब कंक्रीट नहीं था। पहले कहाँ यूज़ होती थी, देखो पाइल कितने टाइप के होते हैं, आता ये होता है वुडन पाइल, ठीक है, कंक्रीट पाइल, फिर स्टील पाइल।
स्टील पाइल, ठीक है। अब देखो वुडन पाइल होता है, कंक्रीट पाइल होता है, स्टील पाइल होता है। तो जो पहले कंक्रीट था नहीं तो वुडन पाइल यूज़ होता था। pile foundation जैसे मान लो ये ग्राउंड है जहाँ की सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी बहुत ही कम होती है और हमें हैवी स्ट्रक्चर बनाना होता है, तो ऐसे में क्या करते हैं, पाइल यूज़ करते हैं। ये स्ट्रक्चर ऐसे कुछ होता है, ये रेनफोर्स कंक्रीट रहता है, ये उसकी ये foundation होती है। नॉर्मली जो foundation होती है वो कुछ ऐसी दिखती है जिसकी डेप्थ कम होती है, लेकिन जो pile foundation होती है इसकी डेप्थ जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा रखते हैं, क्योंकि हमें इतने हैवी स्ट्रक्चर का लोड देना होता है उस सॉइल में जहाँ की बियरिंग कैपेसिटी बहुत कम होती है। तो ऐसे में पहले जब कंक्रीट नहीं था तब वुडन पाइल का यूज़ किया जाता था। तो अब काफ़ी कुछ एडवांस हो चुका है कंस्ट्रक्शन लाइन में भी, तो कंक्रीट की पाइल को यूज़ किया गया burj khalifa में, जिसकी डेप्थ थी, ठीक है, डेप्थ जिसकी दिया गया 50 मीटर। और पाइल कितनी यूज़ की गई, पाइल यूज़ की गई 192 पाइल्स, 192 पाइल्स यूज़ की गई जिसकी डेप्थ थी 50 मीटर। अब देखो इसे प्लेस कैसे किया गया, जैसे कि मान लो ये आपका ग्राउंड है, ठीक है, फिर इसमें पाइल ऐसे 192 पाइल्स डाली गई, ठीक है। अब इन पाइल्स के ऊपर आपका डाला गया राफ्ट, ठीक है, और इस राफ्ट की डेप्थ थी, डेप्थ है इसकी आपकी 3.7 मीटर। सोचो ये कितनी ज़्यादा इसकी राफ्ट की डेप्थ दी गई कि उतने बड़े स्ट्रक्चर का ये राफ्ट लोड ले सके। पूरे स्ट्रक्चर का लोड, जो लोड होगा वो राफ्ट पे आएगा, फिर राफ्ट से ये पाइल पे ट्रांसफ़र होगा। अब यहाँ पे दिक्कत थी कि जो सॉइल है, सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी बहुत ही कम थी। तो ऐसे में क्या होता है कि देखो पाइल जो होती है वो दो टाइप की होती है, end bearing pile and end bearing pile और friction pile. End bearing pile में क्या होता है कि जैसे कि हमने बताया कि जब सॉइल की जो कह सकते हो बियरिंग कैपेसिटी बहुत ही कम होती है तो उस पाइल को इतने अंदर तक ले जाते हैं, सॉइल के इतने नीचे तक ले जाते हैं जब तक हमें हार्ड स्ट्रेटा नहीं मिल जाता है। जैसे अब पाइल को यहाँ हम लोग अंदर पाइल को डाल रहे हैं पूरे सॉइल के अंदर, वो पाइलिंग तब तक करते हैं जब तक हमें हार्ड स्ट्रेटा नहीं मिल जाता है, तो वो होती है एंड बियरिंग पाइल। अब क्या होता है कि फ्रिक्शन पाइल का यूज़ वहाँ करते हैं कि जहाँ बहुत डेप्थ तक हमें हार्ड स्ट्रेटा ना मिल रहा हो, तो ऐसे में क्या करते हैं, वो पाइल यूज़ करते हैं जो कि फ्रिक्शन से रुकी रहे, फ्रिक्शन से। जैसे कि ये पाइलिंग मान लो डालें, अब इसके जो अगल बगल का इस जो हिस्सा रहता है इसको ऐसे डिज़ाइन किया गया रहता है कि इसे दोनों तरफ से ये मतलब ये फ्रिक्शन पे टिकी हुई होती है, ठीक है। तो ये फोर्स नीचे लगेगा और उसके अगल बगल का जो हिस्सा होगा ये इसे ऐसे रोके रहेगा फ्रिक्शन के वजह से, तो इसका नाम है फ्रिक्शन पाइल। तो ये थी नॉलेज बुर्ज खलीफा के foundation के बारे में। तो और भी कोई किसी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड या सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पे आपको लेक्चर चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताना, वो हम अपलोड करने की कोशिश करेंगे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो। बाय।